नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम रिव्यू करेंगे priyadarshan जी की लेटेस्ट मलयालम फिल्म जिसका नाम है Marakkar the king of Arabian sea. इस फिल्म की और जिसका मुख्य किरदार जो है, जो, अ, कुंजली मरक्कर का जो किरदार है उसको प्ले कर रहे हैं mohanlal जी। इस फिल्म को मलयालम लैंग्वेज के अलावा भी हिंदी और तमिल में भी रिलीज की गई है। दोस्तों ये फिल्म जो है, ये फिल्म, अ, 1600 शताब्दी की है, जहाँ पे दिखाया जाता है गोवा से इंडिया में जो पुर्तगीज़ जो जहाज़ जो है वो आते थे और आने के बाद धीरे-धीरे अपना जो है बिजनेस वहाँ पे, अ, विस्तार कर रहे थे। और ये उनका जो उद्देश्य यही था कि अल्टीमेटली आके यहाँ पे राज करना। ये कहानी जो है वो अंग्रेजों से भी आने से पहले की कहानी है और शायद बहुत लोगों ने इसको जाना भी नहीं है ठीक से। बेसिकली, अ, जो कुंजली, अ, मरक्कर फोर जो है उनको कहा जाता है कि he is the first naval commander for India, because वो जो मतलब सरहद है जहाँ से अरबियन सी से बाहर से लोग आ सकते थे, वो जगह को उन्होंने बहुत साल तक प्रोटेक्ट की है। एक्चुअली कुंजली का जो कैरेक्टर है वो कैरेक्टर को बेसिकली कहा जाता है गरीबों की मसीहा, क्योंकि वो कोई राजा नहीं थे। वो बेसिकली जो है ल-, जो धनवान है, जो गलत तरीके से पैसा बटोरते हैं उनसे वो पैसा चुराते थे और जो गरीब जो है उनमें वो अनाज पैसे जो है उसको बांटते थे। तो बेसिकली ऐसा ही एक किरदार है जिसको उसके बाद जो समुद्री राजा जो है वहाँ पे जो मतलब राज करते थे उन्होंने अपना नेवल कमांडर के हिसाब से उनको अपॉइंट किया था। लेकिन जो एक राज परिवार की कहानी जैसे होती है कि बहुत सारा मिसअंडरस्टैंडिंग, बहुत सारा कॉन्स्पिरेसी, बहुत सारा गलतफहमियाँ और उसके चलते एक पूरा डायनेस्टी जो है वो ख़त्म हो जाना, बेसिकली यहाँ पे भी कहानी वही है। एवं आखिर तक क्या मरक्कर को दोषी ठहराया जाता है, क्या मरक्कर वो पुर्तगीज से लड़ते हुए शहीद हो जाते हैं या फिर मरक्कर वो पुर्तगीज को भगाने में सक्षम रहते हैं, क्या है वही बेसिकली इस कहानी के अंदर में दिखाया गया है। बेसिकली अब अगर बात करते हैं इसकी, अ, परफॉर्मेंस की, तो पहले ही जिसका नाम आएगा वो है, अ, खुद mohanlal जी की और मरक्कर का जो कैरेक्टर किरदार है वो किरदार में उन्होंने बहुत बढ़िया काम किया है। देखिए उनका तो एक्टिंग वगैरह जो है ये सब में तो बोलने वाली तो कोई बात है ही नहीं, लेकिन इस जगह में इस पर्टिकुलर फिल्म में जो मुझे अच्छा लगा है कि उसका, उनका जो एक्शन सीक्वेंसेस है उन्होंने उसमें भी उन्होंने काफ़ी बढ़िया काम किया। हाँ, थोड़ा बहुत जो है बॉडी डबल या स्टंट्स जो है उसमें किया गया है वो समझ आ रहा है, लेकिन फिर भी the way he has acted in this character वो काफ़ी काबिल तारीफ़ है। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ पे देखिए सुनील शेट्टी काम कर रहे हैं अपने बॉलीवुड से, बहुत सारे और भी कलाकार हैं, लेकिन मुझे स्पेशली अगर मैं कहूँ कि, आ, उनका जो बचपन का किरदार, बचपन नहीं मतलब जवानी का जो किरदार जिस जिन्होंने प्ले किया है, मैं उसका नाम नहीं जानता हूँ, लेकिन उन्होंने भी काफ़ी बढ़िया इसके अंदर में काम किया है। फिल्म का अगर मैं पॉजिटिव साइड कहूँ तो पॉजिटिव साइड जो मुझे सबसे आप सबको वो अच्छा लगने वाला है वो है विजुअल इफेक्ट्स। देखिए आज के डेट में इंडिया में जो वीएफएक्स या फिर ग्राफिक्स का जो काम हो रहा है वो किस लेवल तक पहुंच चुका है वो अगर आप ये फिल्म नहीं देखोगे तो शायद आप रियलाइज नहीं कर पाओगे। फिल्म का विजुअल इफेक्ट्स जो है वो स्टनिंग है।
हम लोग अंग्रेजी में जो एक कहावत है ना, हम लोग बोलते हैं ना स्पेक्टेकल, जैसे मूवी हॉलीवुड में बनती है और इंडिया में आती है और इंडिया का मार्केट को दबोचने की कोशिश कर रहे हैं, ये फिल्म उस स्टैंडर्ड की है जहाँ पे आपको स्पेक्टेकल देखने के लिए मिलेगा। तो वो जो जहाज़ का जो एक मतलब वॉर सीक्वेंस है, ये सारी जो चीज़ें हैं वो बहुत बढ़िया आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके साथ बहुत ही बढ़िया सिनेमेटोग्राफी आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ ही में इसका बैकग्राउंड स्कोर वगैरह जो है वो काफ़ी बढ़िया है, बहुत ही सुंदर लगेगा ये देखने में। विजुअल ट्रीट अगर कहे, मतलब बोला जाता है जिसको, ये फिल्म वैसा ही विजुअल ट्रीट है आपके लिए। अब बात करते हैं फिल्म की नेगेटिव की, तो फिल्म का सबसे बड़ा नेगेटिव जो मुझे लगा वो है फिल्म की स्क्रीन प्ले और फिल्म की कहानी। बेसिकली कहानी देखिए, ये तो एक सच्ची घटनाओं पे आधारित है, तो इसको आप तो खूब बहुत ज़्यादा तोड़ मरोड़ के तो कुछ रेडी नहीं कर सकते हो, लेकिन फिल्म का स्क्रीन प्ले है जिसको जैसे उसको बयां किया गया है वो मुझे थोड़ा ढीला लगा, क्योंकि एकदम नॉर्मल फॉर्मेट जो है, एकदम जस्ट सीक्वेंस बाई सीक्वेंस इसको दिखाया गया है। और उसके बाद जो हुआ है कि फिल्म का लेंथ काफ़ी बड़ा हो चुका है। फिल्म का लेंथ दो घंटा पचपन मिनट का है और इतने में तो क्या होता है आज के दिन में दो दो बॉलीवुड फिल्म बन जाती है। तो ये इतना बड़ा लेंथ जो है मुझे वो थोड़ा कुछ कुछ जगह में बहुत सारा रिपीटेशंस, कुछ कुछ जगह में कुछ कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा रिपीटेटिव और स्ट्रेची लगे, जिसको आराम से जो है उसको एटलीस्ट बीस पच्चीस मिनट का एडिटिंग उसमें हो सकता था। दूसरा जो मुझे लगा, देखिए यहाँ पे जो वॉर हो रहा था वो दो बहुत ही माइटी पावर्स के साथ हो रहा था कि यहाँ एक तरफ तो थे जो पुर्तगीज थे और उनको सपोर्ट करते हुए समुद्री सेना जो है वो थे, उनके साथ जो मरक्कर का जो गाँव वाले जो है वो लड़ाई लड़ रहे थे। लेकिन अचानक से जब जहाँ पे जाके वो लड़ाई जहाँ पे बंद हुआ, वहाँ के बाद से सिर्फ ये वन मैन आर्मी शो बन गया, जो थोड़ा रियलिस्टिक नहीं लगता है। इतने बड़े बड़े धुरंधर, इतने बड़े बड़े योद्धा जो है, जो लड़ाई के फील्ड में इतना सक्सेसफुल हुए, इतना मतलब इन्होंने लड़ाई जीता और मरक्कर एकदम मरते मरते बचा, उस वो अचानक से एक रात के अंदर में सब एनिमीज को खत्म कर दिया। और अचानक से आपको लगेगा कि फिल्म जो है आखिर के बीस मिनट में अचानक से पूरा बंद हो गया, मतलब अभी लेंथ इतना बड़ा हो गया, चलो बीस मिनट के अंदर में इसको खत्म करते हैं। ऐसा एक ट्रीटमेंट आपको लगेगा आखिर में देखने के लिए, जो मुझे priyadarshan जैसे डायरेक्टर से कभी उम्मीद नहीं थी। तो वो जगह थोड़ा जो है वो मुझे ढीला लग रहा है। बाकी फिल्म जो है आप डेफिनेटली फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हो, ये एंटरटेनर है तो मास ऑडियंस को अपील कर भी सकती है। लेकिन इसका अगर मैं सिनेमेटिक वैल्यू या फिर ये सब एंगल से मैं सोचूं तो उतना खास मूवी नहीं है, ये एक एवरेज वार ड्रामा के हिसाब से आप इसको देख सकते हो। दोस्तों यही था मेरा basically Marakkar the king of lion Arabic sea का अगर मैं uh, बात करूँ तो इसका रिव्यू अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कर लीजिए दोस्तों के साथ। चैनल में अगर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलता है आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।